हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों unacadmey ऐप दे रहा आपको घर बैठे देश के टॉप टीचरों से पढ़ाई करने का मौका। यहाँ पर आप एग्जाम के हिसाब से कोई भी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं और उस कैटेगरी के सभी टीचर से आप पढ़ाई कर सकते हैं। कैटेगरी SUBSCRIBE करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आप हमारे कोड को यूज़ करते हैं rajeshjangra21 को, तो आप एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट पा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा रेलवे में 1.3 लाख लाख पदों के लिए भर्ती निकली हुई है। इसमें 10वीं पास के लिए भी भर्ती है, आईटीआई पास के लिए भी भर्ती है, इसमें 12वीं पास के लिए भी भर्ती है और इसमें ग्रेजुएशन पास के लिए भी भर्ती है। यदि आप ये फार्म भर रहे हैं तो ये गलती मत करना। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक बड़ी गलती जो हम लोग शायद कर रहे होंगे उसके बारे में यहाँ आपसे बात करने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि रेलवे की फीस कितनी है, पाँच सौ रुपये और ढाई सौ रुपये। जिन लोगों की पाँच सौ रुपये फीस लगती है उनकी तीन सौ नब्बे रुपये, चार सौ रुपये वापस आती है आपके अकाउंट में, जो आप फार्म भरते वक्त जमा करवाते हो, ठीक है। दूसरा, जिन जो कैंडिडेट ढाई सौ रुपये जमा करा रहे हैं, फीस ढाई सौ रुपये भरे हैं, उनकी दो सौ रुपये के आसपास फीस या ढाई सौ की ढाई सौ रुपये फीस, अ, आपकी बैंक खाते में वापस आती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे बात ये आती है कि आपके पैसे वापस नहीं आएंगे यदि आप ये गलती कर रहे हैं तो। अभी गलती क्या है, तो अभी पीछे भी रेलवे के फार्म भरे गए थे, आपको याद होगा, Railway Group D के भी, एएलपी के भी। तो यहाँ पे एक बंदे के पास ये मैसेज आया है और वैसे बहुत सारे बंदों के पास ये मैसेज आया है। ये मैंने आज किसी का मोबाइल में देख रहा था, वहाँ पे कोई मेल चेक कर रहा था, तो उस टाइम ये मेल मेरे को मिला, तो मैंने सोचा आज इसके बारे में आपको शायद इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं रेलवे की तरफ से नोटिस है, dear candidate, your exam fee refund, refund for C E N zero दो दो हज़ार अठारह is not initiated as your account number is common with common with the account number of the other candidate. यानी कि इसका मतलब ये है कि आपकी इस एडवर्टाइजमेंट की फीस आपको रिफंड नहीं की गई। कारण क्या है, आपका जो अकाउंट नंबर है यही अकाउंट नंबर किसी और कैंडिडेट ने भी दे रखा है। यानी कि सेम एक भर्ती के लिए, एक भर्ती के लिए एक अकाउंट नंबर आप दो बंदों के जगह यूज नहीं कर सकते। यानी कि आप अपना फार्म भी भर रहे हैं और आप अपने मिसेज का भी फार्म भरते हैं, भर रहे हैं Railway Group D का, और दोनों में आप सोच रहे हैं कि आप एक बंदे का अकाउंट नंबर दे दें तो आपकी जो फीस है वो इस बार भी वापस नहीं आएगी। आप ये रिमेंबर कर लीजिएगा, ठीक है। इसलिए आपको क्या करना है, कोशिश कीजिएगा यदि आपने अभी तक अपनी फीस भर दिया, आपने अपना फार्म भर दिया और ऐसी ही गलती की है, तो आप क्या करिए, अपनी बैंक की डिटेल अपडेट कर दीजिए। आप मॉडिफाई कर सकते हैं अपने फार्म को, ठीक है। मॉडिफाई सौ रुपये में आपका फार्म हो जाएगा, आपकी फीस आपको वापस आ जाएगी आपके जब भी आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो इस तरीके से यह गलती हम शायद कर रहे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ मैं भी फार्म भरता हूँ तो मेरे से भी भरवाते हैं बच्चे सेम अकाउंट दो तीन फार्मों में, ठीक है, लेकिन वो कहीं ना कहीं गलत चीज़ है। ये रेलवे ने इस बार किया है, ठीक है, और पहले वाली भर्तियों में इन्होंने इस रूल पे काम किया है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप कोशिश कीजिए, आप दो फार्म भर रहे हैं एक फैमिली से, आप अलग अलग अकाउंट नंबर दीजिए, सेम अकाउंट नंबर मत दीजिएगा, ताकि आपकी फीस आने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है LIKE और COMMENT करके जरूर बताइएगा। ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। BHGWAAN KRE आप सभी का दिन शुभ रहे।